देखो, आकाश एलन के मॉड्यूल्स तो सबसे फेमस है, लेकिन आजकल बात हर कोई physics wallah मॉड्यूल्स के बारे में कर रहा है और एचसी वर्मा लेते तो सब है लेकिन समझ किसी को नहीं आती। तो अब इतने सारे Study Material में से आपको कौन सा यूज करना है और एक्चुअल में 720 स्कोर करने के लिए कितना मटेरियल सच में नीडेड है, डिटेल में डिस्कस करते हैं। लेकिन बुक्स के बारे में बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि 720 स्कोर करने के लिए ये सारी बुक्स सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक्चुअल में मैटर ये करता है कि आपका अपने Study Material की तरफ अप्रोच कैसा है। तो अगर आप सेम ही मटीरियल को बार बार सॉल्व करेंगे तो ज्यादा चांसेस है कि आप अपने कंसेप्ट से बेहतर तरीके से फेमिलियर हो जाएंगे। और हर सब्जेक्ट्स की बुक्स को अलग अलग डिस्कस करने से पहले हम वो बुक्स डिस्कस कर लेते हैं जो तीनों सब्जेक्ट्स के लिए कॉमन है। Number 1, NCERT। NCERT की तारीफ में तो मैं ऑलरेडी पिछली वीडियोस में बहुत कुछ कह चुका हूं, तो शायद इस वीडियो में ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक सिंपल सी चीज बता देता हूं, तीनों ही सब्जेक्ट्स के थ्योरेटिकल पार्ट्स के लिए एनसीईआरटी कंप्लीटली सफिशिएंट है, पर क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए एनसीईआरटी एसेंशियल तो है पर सफिशिएंट नहीं है। तो इसीलिए कम से कम क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए आपको एनसीईआरटी से बाहर तो जाना ही पड़ेगा। Number 2, module. Coaching modules एक स्टूडेंट की एनसीईआरटी के बाद सबसे पहली प्रेफरेंस होनी चाहिए, क्योंकि मॉड्यूल्स अपने आप में इतनी कंप्लीट और वेल ऑर्गेनाइज्ड होती है कि थ्योरी से लेकर हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तक आपको सब कुछ एक बुक में मिल जाएगा। लेकिन अब बात आती है किस इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल सबसे बेस्ट है, आकाश, एलन, physics wallah या फिर कोई और। देखो सिंपल है, करना बस इतना है कि अगर आपने ऑलरेडी कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया है और उसकी मॉड्यूल्स आपके पास अवेलेबल है तो आपको बस अपनी कोचिंग का ही मॉड्यूल ब्लाइंडली फॉलो करना है, और अगर आपने इतना कर लिया तो इसके बाद आपको कोई और Study Material यूज करने की जरूरत नहीं है। इन केस आप कोचिंग नहीं जाते या आप मॉड्यूल्स अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप बाकी बुक्स जिनके बारे में हम आगे की वीडियो में बात करेंगे उन्हें फॉलो कर सकते हैं। Number 3, NCERT at your finger tips. तीनों ही सब्जेक्ट्स में इसके पूरे कंटेंट को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें सबसे पहले ब्रीफ थ्योरी दी गई होती है और उसके बाद क्वेश्चंस, जिसमें पहली एक्सरसाइज के क्वेश्चंस एनसीईआरटी से एक्सट्रैक्ट किए गए हैं। इसमें आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री में अराउंड 100 टॉपिक वाइज न्यूमेरिकल और थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस दिए गए हैं, एंड बायोलॉजी में भी इसमें आपको 100 क्वेश्चंस मिलते हैं जो ऑब्वियसली एनसीईआरटी टेक्स्ट पर बेस्ड होते हैं। दूसरी एक्सरसाइज होती है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के नाम से, जिसमें आपको अराउंड 15 टू 30 क्वेश्चंस और इसके बाद आपको अराउंड 15 असर्शन रीजन टाइप और 15 टू 20 थिंकिंग कॉर्नर के नाम से कंसेप्चुअल हाई लेवल क्वेश्चंस और फाइनली एग्जाम आर्काइव के नाम से PYQs मिल जाते हैं। Number 4, NCERT exemplar. इस बुक में आपको हर एक एग्जाम के लिए, चाहे वो नीट हो, जेईई मेंस हो या जेईई एडवांस हो, हर वैरायटी के सवाल मिल जाएंगे। ये एक ओवरऑल हाई लेवल preparation के लिए एक डिसेंट बुक है, लेकिन ये बुक मैं प्रिपरेशन के इनिशियल स्टेजेस में बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा, बल्कि ये बुक तभी सॉल्व करो जब और कुछ ना बचाओ। Number 5, NEET explorers. देखो ये तो काफी सिंपल बुक है क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ दिया भी नहीं है। ये बेसिकली एक PYQ book है जिसके पहले पार्ट में वेरी सिमिलर मॉडल पेपर्स के नाम से 10 प्रैक्टिस पेपर्स दिए होते हैं। इन मॉडल पेपर्स के साथ आपको OMR भी दिया रहता है जो एक प्लस पॉइंट है। आखिर में आपको आंसर की और सोल्यूशंस भी दिए रहते हैं।
अब आते हैं कुछ सब्जेक्ट स्पेसिफिक बुक्स पे जो आप प्रिपरेशन के दौरान यूज कर सकते हैं और स्टार्ट करते हैं केमिस्ट्री से। नंबर 1, एन अवस्थी। ये एक काफी पॉपुलर बुक है। इस बुक के मटेरियल की बात करें तो सबसे पहले आपको थोड़ी बहुत थ्योरी दी रहती है और उसके बाद क्वेश्चंस जिसको 3 लेवल्स में डिवाइड किया गया है वो मिल जाते हैं। लेवल 1 में अराउंड 150 टू 200 बेसिक से लेकर काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चंस दिए होते हैं जो चैप्टर की मैक्स वैरायटी के क्वेश्चंस को कवर करते हैं। लेवल 2 में 15 टू 20 असर्शन रीजन टाइप और फाइनली लेवल 3 में 100 से भी ज्यादा PYQs दिए होते हैं। और हाँ, एंड पे आंसर की और मैथ्स क्वेश्चंस के लिए सोल्यूशंस भी दिए रहते हैं। नंबर 2, सेंगेज। इस बुक को भी NCERT finger tips की तरह काफी पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें सबसे पहले आपको ब्रीफ थ्योरी और उसके बाद 15 to 200 topic wise, statement based, NEET, AIPMT और एम्स के PYQs, एक चैप्टर एंड टेस्ट और फाइनली इन सब की आंसर की दी होती है, लेकिन सोल्यूशंस प्रोवाइडेड नहीं होते। Number 3, OP Tandon. इस बुक में आपको पहले ही एक बहुत डिटेल थ्योरी मिल जाती है जिसमें साथ साथ में एग्जाम्पल्स और टॉपिक्स के एंड पे टॉपिक एंड इलस्ट्रेशंस भी मिल जाते हैं। थ्योरी खत्म होने के बाद अराउंड 250 टू 300 थ्योरेटिकल से लेकर रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चंस मिल जाते हैं जिनमें PYQs भी इंक्लूडेड होते हैं। इसके बाद इसमें around 30 assertion reason type questions भी होते हैं और फाइनली आंसर की और कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस के सोल्यूशंस भी दिए रहते हैं। लेकिन इस बुक के रिगार्डिंग मेरी तरफ से एक एडवाइस ये रहेगी कि आप इस बुक को तभी फॉलो करें जब आपके पास काफी टाइम हो, वरना एंड मोमेंट पे आप इस बुक को पूरा कंप्लीट तो नहीं कर पाएंगे। Number 4, MS Chauhan. इस बुक का फंडा सिंपल है। क्वेश्चंस को 2 लेवल्स में डिवाइड किया जाता है, लेवल 1 और लेवल 2। लेवल 1 में अराउंड 200 टॉपिक वाइज क्वेश्चंस मिलते हैं जो कि कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बुक की खासियत इसका लेवल 2 है क्योंकि इसमें आपको काफ़ी कंसेप्चुअल क्वेश्चंस मिल जाते हैं जो बेसिक से एडवांस लेवल तक कंसेप्ट्स को एक साथ कवर करते हैं। एंड पे ऑब्वियसली आंसर की दी होती है लेकिन सोल्यूशंस नहीं मिलते। Sad again. अच्छा हाँ, केमिस्ट्री के लिए एक और चीज़, MemoNEET। अगर आपको अपनी NEET preparation के लिए कुछ यूनिक और इंटरेस्टिंग चाहिए तो MemoNEET मुझे तो उसके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। Let me explain. MemoNEET में आपको 3000 से ज़्यादा असर्शन रीजन और मल्टीपल स्टेटमेंट क्वेश्चंस और 30,000 से भी ज़्यादा MCQs मिल जाएंगे। टेस्ट सीरीज भी 100% NCERT based है और NEET 22 के पेपर में 94, 42 और 30 क्वेश्चंस बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स सब्जेक्ट में डायरेक्टली MemoNEET app से ही आए थे। वैसे तो इसमें सारे सब्जेक्ट्स के लिए ही कुछ यूनिक है, लेकिन अगर स्पेसिफिकली केमिस्ट्री की बात करें तो फिजिकल और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री दोनों के लिए अलग अलग सेक्शंस है जहां सभी फॉर्मूलाज को अलग अलग क्वेश्चंस में फॉर्म किया हुआ है, जैसे फ्लैश टाइप कार्ड क्वेश्चन जिससे आप सारी इक्वेशन समझ भी सकते हैं और मेमोराइज भी कर सकते हैं, और मैच the elements जहां फॉर्मूलाज के एक्सपेंशंस आपको सही रिलेशंस के साथ मैच करने हैं, और जंबल्ड वर्ड क्वेश्चंस जहां आपको जंबल्ड वर्ड्स के ग्रुप में से सही फॉर्मूलाज और इक्वेशंस डिराइव करनी है। ये सेक्शंस बनाए ही इसलिए हैं ताकि आपके लिए हेक्टिक फॉर्मूलाज और इक्वेशंस याद करना इजी बन जाए। पिछले NEET एग्जाम में केमिस्ट्री सेक्शन में 42 out of 50 questions directly MemoNEET app से ही आए थे। तो अगर आपको MemoNEET ऐप इंटरेस्टिंग लगती है आप इसे चेकआउट कर सकते हैं और मेरा कोड NIHAYET300 use कर सकते हैं, आपको 300 रुपीज ऑफ भी मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में। अब बाकी वीडियो पे वापस आते हैं।
ये तो हो गई केमिस्ट्री की बात, चलते हैं बायोलॉजी सब्जेक्ट पर। नंबर 1, डॉक्टर। इस बुक में वैसे तो आपको कुछ थ्योरी नहीं मिलती, बल्कि इंडेक्स के बाद सीधे क्वेश्चन से ही स्टार्ट हो जाती है। यहाँ आपको डायरेक्टली चैप्टर वाइज 150 टू 200 सवाल मिलते हैं और एंड पे आंसर की दी होती है, बस इतना ही है। Number 2, Arihant master the NCERT। इस बुक को भी किसी हद तक MTG finger tips की तरह ऑर्गेनाइज किया गया है। सबसे पहले तो एक ब्रीफ थ्योरी दी होती है और उसके बाद 150 टू 200 टॉपिक वाइज क्वेश्चंस, जिसके बाद assertion reason type, statement based और NCERT exemplar problems भी दी होती है। एंड पे एक आंसर की और एक्सप्लेनेशंस भी दिए होते हैं और मेरे हिसाब से बायोलॉजी प्रैक्टिस के लिए एक कंप्लीट पैकेज है। नंबर 3, बायोनीट। इस बुक का फॉर्मेट भी सिंगेज केमिस्ट्री जैसा ही है, जिसमें आपको topic wise, assertion reason type, statement based, NEET, AIPMT और एम्स के PYQs और साथ में फाइनली एक आंसर की दी गई है। ओके, अब आते हैं अपने तीसरे सब्जेक्ट पर, physics. Number 1, Errorless physics. Errorless physics मेरे हिसाब से तो काफी अंडररेटेड बुक है। इस बुक में आपको approximately chapter wise 700 to 800 questions दिए गए हैं। कुछ चैप्टर्स में तो इवन 1000 से ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। इसके अलावा ब्रीफ थ्योरी और बहुत सारे शॉर्टकट फॉर्मूले भी मिल जाते हैं। ये बुक अपने आप में ही एक कंप्लीट पैकेज है, इसलिए अगर आप अपनी प्रिपरेशन की स्टार्टिंग में हैं तो आप इस बुक को फॉलो कर सकते हैं। Number 2, DC Pandey. ये बुक मेरे according apart from modules NEET preparation के लिए सबसे रेलेवेंट बुक है फिजिक्स सब्जेक्ट के अंदर, क्योंकि इसमें आपको थ्योरी तो दी हुई है, उसके अलावा बेसिक से लेकर कंसेप्चुअल अलग अलग वैरायटी के सवाल दिए गए हैं जो नीट में पूछे जाते हैं। इसमें आपको हर सब टॉपिक के बाद क्वेश्चंस और थ्योरेटिकल पार्ट खत्म होकर एक्सरसाइज दी गई है, जिसमें normal numericals, assertion reason type, match the following और PYQs included है। आखिर में आंसर की और सोल्यूशंस भी प्रोवाइडेड है। Number 3, HC Verma. सीधी बात, नो बकवास। देखो, मैं पहले भी बोल रहा हूँ और अब भी बोल रहा हूँ, खुद तो मैंने ये बुक अपनी प्रिपरेशन में सॉल्व की हुई है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये बुक नीट एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है। नो डाउट ये one of the best books है और इसमें बहुत ही अच्छे लेवल के कंसेप्चुअल सवाल दिए हुए हैं, बट जिस तरह कुछ सालों से नीट का फिजिक्स पेपर आ रहा है उस हिसाब से ये बुक करना मेरे अकॉर्डिंग टाइम के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। That's it. Number 4, IE Irodov या फिर SS Krotov. ये दोनों ही बुक्स है जिनका नीट एग्जाम के साथ दूर दूर तक कोई वास्ता भी नहीं है। बिना टाइम वेस्ट के मैं आपको एक स्ट्रिक्ट एडवाइस दे देता हूं कि आप इन बुक्स से दूर रहें और इनको सॉल्व करने का सोचना भी नहीं। तो ये थी हमारी complete analysis for NEET study material. अब अगर आप कोई भी बुक सॉल्व कर रहे हैं तो ये ध्यान रखिएगा कि सिर्फ बुक खत्म करने के लिए सॉल्व ना करें, बल्कि एक्चुअल में नीट एग्जाम के लिए सॉल्व करें। ये चीज ध्यान में रख के आप बुक का मैक्सिमम फायदा उठा सकते हैं। Okay, so that is all for today. अब अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करो।
What just happened?